हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इंग्लिश क्लास में। मैं हूं भूमिका चौहान और आज की इस क्लास के अंदर हम करेंगे unseen passage. ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर एक क्लास के बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और बोर्ड्स एग्जाम में तो स्पेशली, क्योंकि बच्चों को इस टॉपिक से बहुत डर लगता है। उन्हें लगता है यार इसमें ना हमारा बहुत सारा टाइम चला जाता है। आज हम एक unseen passage की प्रैक्टिस करेंगे और हम जानेंगे कि कैसे हम एग्जाम्स में कम से कम टाइम में अपना unseen passage ठीक से कंप्लीट कर सकते हैं सारे आंसर्स के साथ। आइए शुरू करते हैं। उससे पहले आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी, इसी से रिलेटेड हमारा आज का unseen passage है। अब सबसे पहली चीज, जब भी हमें कभी भी unseen passage करना होता है तो बच्चे क्वेश्चंस को सबसे पहले पढ़ना होता है। ये एक ऐसी चीज है जो आपको ज्यादातर टीचर्स बताएंगे और वो इसलिए बताते हैं क्योंकि ये ही एक चीज है जो आपको सबसे ज्यादा काम आती है unseen passage के अंदर आपका टाइम बचाने के लिए, राइट right? और अगर unseen passage को टाइम के अंदर आप कंप्लीट करना चाहते हो तो ऑब्वियसली आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी बहुत प्रैक्टिस पहले से ही करनी पड़ेगी। जिसके अंदर बच्चों को सबसे पहले डाउट ये आता है, मैम कहां से प्रैक्टिस करें इतने सारे unseen passage, वो भी नए फॉर्मेट के, अपडेटेड फॉर्मेट के, सीबीएसई में जैसे unseen passage आते हैं, कहां से करें। तो मैं आप लोगों को ये बुक बताना चाहूंगी, ओसवाल गुरुकुल की जो बुक है, ठीक है, सीबीएसई लास्ट टेन इयर्स के सॉल्व्ड पेपर्स है यहाँ पर। सोचिए लास्ट टेन इयर्स के सॉल्व्ड पेपर्स इस किताब के अंदर दिए हुए हैं, तो आप लोगों के लिए ये बहुत फायदेमंद होने वाली है। और ओसवाल के ऐसे और भी क्वेश्चन बैंक्स हैं, ठीक है, तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, आप ये बुक देख सकते हो, काफी अच्छी बुक है और बहुत इजी लैंग्वेज में दिया हुआ है सब कुछ, सॉल्यूशंस भी दिए हुए हैं और सारे सब्जेक्ट्स के आप देख सकते हैं इसके अंदर सैंपल पेपर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये वाली किताब है, अगर आप चाहो तो इसको आ, मतलब कि यूज कर सकते हो, बहुत बढ़िया है। मैं पर्सनली यही सजेस्ट करती हूँ क्योंकि प्रैक्टिस करने के लिए बहुत अच्छा है। आज वाला unseen passage भी हम इसी में से लेकर आए हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने सबसे पहली चीज आप लोगों को जो बताई वो बोला है रीड क्वेश्चंस फर्स्ट। आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को सबसे पहले पढ़ना है। उससे क्या होगा, जब आप लोग पैसेज पढ़ोगे ना तो आपको पहले से पता होगा कि कौन से वाले पार्ट से क्वेश्चन पूछा गया है। अब ज्यादातर बच्चे अगर आप आंसर ढूंढने की एक ट्रिक देखोगे unseen passage में तो वो कैसे होती है कि जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होता है ना वो फर्स्ट पैराग्राफ में मिलेगा, जो सेकंड क्वेश्चन का आंसर होता है वो उसके नीचे, जो थर्ड का आंसर होता है वो उसके नीचे। तो ये एक पैटर्न है जो नाइंटी परसेंट पाया जाता है अनसीन पैसेजेस में। आइए देखते हैं क्या ये सभी चीजें काम करती हैं या नहीं करती हैं। तो मैंने बोला क्वेश्चंस को पहले पढ़ना है तो हम क्वेश्चंस की तरफ ही चलते हैं। सबसे पहला question, on the basis of your reading of the above passage answer the following question. Question क्या है, the dancing girl belongs to, मतलब कोई एक डांसिंग गर्ल की बात हुई होगी इसके अंदर, ठीक है, वो किससे बिलोंग करती है। पहला क्वेश्चन हमारा ये है। सेकंड क्वेश्चन है, in the museum she is kept among, म्यूजियम के अंदर उसी डांसिंग गर्ल को किनके बीच रखा हुआ है? दो सवाल हमें याद भी हो गए। पहला सवाल क्या है कि भाई जो डांसिंग गर्ल है वो किससे बिलोंग करती है और उसको किसके बीच में रखा हुआ है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या है, the dancing girl is caged behind the glass. नहीं, क्वेश्चन है which information is not given in the passage. भाई इन चारों में से कौन सी इंफॉर्मेशन पैसेज के अंदर नहीं दी हुई? The girl is caged behind the glass, she is a rare artefact, school books communicate the wealth of our heritage, she can not be rediscovered as she is bronze. ठीक है, चार हैं, देखते हैं इसमें से कौन सा हमें नहीं दिया हुआ। फोर्थ क्वेश्चन है great art has power because, great art के अंदर ताकत होती है। तो एक क्वेश्चन हमें ग्रेट आर्ट कोट में दिया हुआ है तो मतलब पैसेज में हमें मिल जाएगा। आइए पैसेज पढ़ते हैं और देखते हैं क्या हमें क्वेश्चंस के आंसर्स मिलते हैं। चलो, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या था, डांसिंग गर्ल किससे बिलोंग करती है? Caged behind the thick glass, the most famous dancers in the world. आपने अभी एक क्वेश्चन देखा था जिसमें चार ऑप्शंस दिए हुए थे, देखा था ना? यहाँ पर अभी हमें एक क्वेश्चन दिया था, इसमें चार ऑप्शंस दिए थे और बोला था कि कौन सा पैसेज में नहीं दिया हुआ है। ये तो हमारी पहली लाइन ही दी हुई है, the girl is caged behind the glass, तो इस वाले ऑप्शन को हम हटा देंगे। अभी तक हमने पैसेज की पहली लाइन पढ़ी है और हमारे क्वेश्चंस पर भी हम आ गए हैं, समझ रहे हो ना? तो समय बचता है इससे, वरना पहले आप पैसेज पढ़ते फिर आप क्वेश्चंस पढ़ते। चलो अभी आगे देखते हैं। Uh, in the world can be easily missed in the National Museum Delhi. Girl of Mohenjo-daro is the rare artifact that even school children are familiar with. तो यहाँ पर कौन सी गर्ल की बात की गई है? मोहनजोदारो गर्ल की बात की गई है। ये डांसिंग गर्ल है, ठीक है। Our school textbooks also communicate the wealth of our 5000 years heritage of art. You have to be alert to her existence there amid the terracotta animals to rediscover this bronze image. अब यहाँ पर क्या बोला गया है, हमारा पहला क्वेश्चन क्या था? हमें पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया है अगर आप देखें तो। <coughs> The dancing girl belongs to Mohenjodaro दिया हुआ था, ऑप्शन नंबर वन मोहनजोदारो दिया हुआ था, पहले सवाल का जवाब मिल गया। दूसरा सवाल हमारा क्या था? दूसरा सवाल था किसके बीच में उसे रखा गया है, इसका भी जवाब हमें फर्स्ट पैराग्राफ में ही मिल गया। देखिए कहां पर है, ये देखो यहां लिखा हुआ है, Our school textbooks also communicate the wealth of our 5000 years heritage of art. You have to be alert to her existence, उसकी existence there amid terracotta animals. Terracotta animals क्या होते हैं बेटा? जो ये लाल मिट्टी के आ, कलाकृतियां बनी होंगी ना, तो लाल मिट्टी से जो भी कलाकृतियां बनी होंगी, जो एनिमल्स की कलाकृति बनी होंगी, उनके बीच में तुम्हें अलर्ट रहना होगा इसके लिए, क्योंकि ये ब्रॉन्ज की है। तो किनके बीच में एग्जिस्ट करती है ये? यहां पर अगर आ, आप अगला देखें, so in the museum she is kept among terracotta animals. Option number third यहां पर सही जवाब हो जाएगा। दो सवालों के जवाब हमें मिल भी गए। थर्ड सवाल क्या था हमारा?
She is a rare artifact. School books communicate the wealth of our heritage, ये वाली लाइन तो हमने अभी पढ़ी है, तो ये वाला भी ऑप्शन हमारा नहीं होगा। She is a rare artifact और she can not be rediscovered as she is bronze. देखते हैं ये दोनों दिया हुआ है क्या। She is a rare artifact, ये वाली बात भी यहाँ पर पहले वाले में ही दी हुई है। आपने देखा फर्स्ट वाले पैसेज में ही हमें तीन क्वेश्चंस के आंसर्स मिल गए। तो हम आगे बढ़ जाते हैं और इस वाले ऑप्शन को भी हटा देते हैं, विच इज दिस वन। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ। अब हमारे पास केवल एक क्वेश्चन बचा है, ऐसे छह सात क्वेश्चंस आते हैं, मैं केवल चार लाई थी। Great art has power because, great art जो होती है, महान कला जो होती है उसके अंदर पावर होती है, क्योंकि, आइए पढ़ते हैं क्यों होती है पावर। अब हमें ग्रेट आर्ट फाइंड आउट करना है। कभी भी ये मत सोचो कि बहुत गहराई से आपको पैसेज को पढ़ना है, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमें कोई पीएचडी नहीं करनी, हमें अपने आंसर्स ढूंढने हैं और हमें पेपर में आगे बढ़ना है। जितनी जल्दी आंसर्स मिलते जाए उतना बढ़िया, ज्यादा पढ़ने की कोई भी जरूरत आपको नहीं है। अभी most of us have seen her only in photographs और sketches, therefore the impact of actually holding her is magnified a million times. Has no feet. She is small, a little over 10 centimeter tall, the length of a human palm, but she, oh, a little over 10 centimeter tall. केवल इतनी ही है। She is small, छोटी सी है वो, ठीक है। आ, surprises us with the power of great art. Great art यही पूछा हुआ था, right? The ability to communicate across centuries. बस आंसर मिल गया हमें। It appeals to us despite a passage of, यहाँ पर टाइम आएगा। It is small and can be understood. It is seen in pictures and sketches. It is magnified a million times. So option number 1 कि भाई कितना भी समय बीत जाए, ठीक है, ये जो महान कला होती है इसके अंदर एक ताकत होती है अपील करने की, ठीक है, कितनी भी पुरानी क्यों ना हो कोई भी कला, राइट। तो इस तरीके से हमें हमारे चारों क्वेश्चंस का जवाब मिल गया। और ये आसान कैसे हुआ हमारे लिए, क्योंकि हमने क्वेश्चंस को पहले पढ़ा। अब अगर ऐसे आप लोग काफी सारे क्वेश्चन एग्जाम से पहले प्रैक्टिस कर जाते हैं और आपको ये पता चल जाता है कि यार आ, मुझे ना एक unseen passage करने में इतना टाइम लगता है, तो वो आपके लिए बहुत बेटर होगा। और इसीलिए मैंने ये वाली किताब आपको सजेस्ट की है, which is Oswal Gurukul CBSE last year's solved papers, ठीक है। तो ये 2023 के लिए है, लेटेस्ट एडिशन है, यही लेना। इस पे लिखा हुआ है as per the latest board syllabus issued on 21 April 2022। तो इसमें काफी क्वेश्चंस दिए हुए हैं, यस, आप ग्रामर के भी देखेंगे, राइटिंग सेक्शन के भी देखेंगे, और वो भी सॉल्व्ड दिए हुए हैं, सारे के सारे सॉल्व्ड है, ठीक है। तो आपको बहुत मदद मिलेगी इनसे, और इनका जो एक्सप्लेनेशन है वो तो और भी इजी है, जो आप एग्जाम में यूज कर सकते हैं, वैसी ही लैंग्वेज है और आपको याद करने में भी दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होगी। क्लियर? तो मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Bye guys, take care and see you in the next class.